हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगी कि जो छोटे बेबी रहते हैं उनकी कैसे लोई की जाती है उससे कैसे हैर रिमूवर बेबी के आसानी से निकाल सकते हैं तो आप ये वीडियो लाश्टे तक जरूर देखिए आपको जो बताया है वेसे ही करना है बेबी के सारे है अगर बोटी पर उसके हैर है तो इसको कैसे रिमूव किया जाए तो मैं यहां पर बहुत असान और सस्ता जो है घरेलून उसका बताने जा रही हूं आपको आटा लेना है आटे को छली से छान लीजिए थोड़ी हल्दी लेनी है और कुनकुना पानी लेना है तो आप जो थ आपको बेबी के हैट पर फूट पर फेस पर जहांबी हैर है उसको दीरे दीरे रिमू करना है उसपर इसलोली हातों से दीरे दीरे और असपर चलाए बाल थीरे धीरे निकल लेए यह आपको फॉर मंत तक यह करना है इससा अशानी से निकल जाएंगे बाल अप चाहते है Basic बेबी की स्किन में गुलो आए तो आप मलाई भी डाल सकते हैं आटे के अंदर आपको ये धिहान रखना है तो आप 15 से 20 दिन बादी बेबी के जो है इस्टार्ट कीजिए आपको इसके बेनिफिट से रिजल्ट्स मिलेंगे अब को अपने बेबी पर ये लोई करके बताऊंगी फिलोई है उसको तयार कर लिया है ये आपको थोड़ा सा टेल भी लेना है नीचे क्योंकि जो आटा है उच्ची पख सकता है बेबी की बोडी पर तो आप थोड़ा सा तेल लिप कीजिए उसके बाद ही लीजे से अब मैं आपको बताऊंगी कि बेबी के जो फूड हेड़े उस पर कैसे मसाच को एसे कर लिए धीरे-धीरे यह लपना आप निकल जाएगा आपको छोटे बेबी को ऐसे इस लोले हाथ से धीरे-धीरे कर लिए आप आटा भी जविश्मुस को ऐसे गोल भूमाई है कि थोड़ पंद था रहे जो यह रहते हैं लेधी की उस पर भी काफिए रैते हैं कि तो आप उसको ईसको-एस विधीла अटा यह वैट पर या जो वेदी यहां पर इस्से उपर वाले शोलडर पर जो रहते हैं आपको आपको अच्छे से करनी है आप आप बीच बीच में तेल भी लगाते जाहिए क्योंकि देखो इसमें तेल कम हो गया है तो याटा है मेरे हेड में जिपकने लगाए तो आपको करना है और लेकर उसको थोड़ा गीला करना है